I think मैं लाइव हो गया हूँ। हो गया हूँ कि नहीं हो गया हूँ? फटाफट से बता दीजिए। अरे यार ये रोज रोज का लोचा हो गया है यार, एक जगह आदमी को दस हजार देख रहे हैं यहाँ पे, कोई नहीं। <laughs> चलिए मैं लाइव हो गया हूँ। गुड इवनिंग एवरीवन, क्या हाल चाल? बढ़िया, सत श्री अकाल, मचा रहे हो भोकाल। शुरू करते हैं आज की क्लास। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel SSC tube powered by oliveboard पर। आइए बिना किसी लाग लपेट के सेशन को शुरू करते हैं। आज है डे नंबर फाइव और डेली हम लोग यहाँ पर चालीस क्वेश्चन कर रहे हैं, तो यानी आज का हम आ, सेट कर लेंगे तो आज दो सौ क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। अपने आप में बड़ी बात है। कंटिन्यूटी अगर आप बनाए रखते हैं, यानी कि अगर आप किसी भी चीज में निरंतरता बनाए रखते हैं, तो जो आप हासिल कर सकते हैं वो बहुत कठिन मेहनत से भी हासिल नहीं कर सकते। जी आप कहेंगे सर आप क्या कहना चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आप छोटे-छोटे प्रयास भी करें और उसको लगातार बनाए रखें तो छोटे प्रयासों से ऐसा है पता भी नहीं चलता। Let us suppose company मुझे मान लीजिए जहां पे भी मैं हूं वहां पर मुझे पर घंटे के हिसाब से पेमेंट हो रहा है, बाई चांस मान लीजिए, मानिएगा ऐसा हो नहीं रहा है, मैं आपको बता रहा हूं। अगर मैं डेली पांच मिनट भी ज्यादा लूं सेशन को तो महीने में कितने हो जाते हैं? डेढ़ सौ मिनट। पांच मिनट रोज के पता नहीं चलेंगे। इसी तरह मैं आपको कह रहा हूं, कहीं पर पानी अगर टपकता रहे, टप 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 टप, थोड़े दिन बाद वहां पर क्या हो जाएगा? चाहे वो पत्थर ही क्यों ना हो, वहां पे गड्ढा हो जाएगा। तो यदि आप लगातार प्रयास करते हैं तो आप बड़े से बड़ा गड्ढा बना सकते हैं, आप बड़े से बड़ी सफलता अर्जित कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपनी कंटिन्यूटी नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, अगर आप लगातार कोई चीज नहीं कर पा रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, ये सबसे बड़ी कमी है आपकी पढ़ाई को लेकर के। इसको दूर करने का प्रयास करिए, इस पर काम करने का प्रयास करिए, चीजों को लगातार करने की कोशिश करिए। लगातार मतलब होता है कि दो दिन के बाद होता है, फिर हमें लगता है यार आज आराम कर लेते हैं, तबीयत खराब है वो बात अलग है, जैसे आज मेरे साथ current affairs में हो गया, सुबह सुबह तबीयत खराब हो गई। लेकिन चीजों को अगर आप लगातार बनाए रखेंगे, लगातार करते रहेंगे, तो आपकी जो निकल के आएगा ना उसका रिजल्ट, वो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो फिलहाल पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ऐसे करने की कोशिश करिए, बहुत आसान सा है और बीस सेकंड दूंगा, बीस सेकंड ज्यादा रहेंगे। Practice makes a man perfect. Rakesh Kumar Sahni बहुत बढ़िया। क्यूब क्यूबाइट का भी सर डाल दिया करिए क्वेश्चन, बहुत कम आता है, बहुत कम आता है, इस वजह से नहीं डाल रहा हूं, है ना। चलिए इसे ट्राई करिए। गुड इवनिंग एवरीवन। सीजीएल के लिए भी ठीक रहेगा। बाकी लास्ट में आज मैंने क्या कर दिया है, इनपुट आउटपुट और आपका डिसीजन मेकिंग वो मैंने लास्ट में कर दिया, तो लास्ट के छह क्वेश्चन आप स्किप कर देना, बाकी आप किसी भी एग्जाम के लिए पढ़ सकते हो।
क्योंकि इनपुट आउटपुट आपका उसमें आता नहीं है, सीजीएल में भी नहीं आता और आपके रेलवे में भी नहीं आता, तो उसको मैंने सबसे लास्ट में कर दिया। डिसीजन मेकिंग आपका रेलवे में आता है तो उसको मैंने थोड़ा सा पहले कर दिया। तो अब से हम लोग क्या करेंगे, डिसीजन मेकिंग और इनपुट आउटपुट के जो क्वेश्चन है वो एकदम लास्ट में करेंगे, सबसे बाद में। उससे पहले आप किसी भी क्लास के लिए तैयारी कर सकते हैं। कठिन के लिए असंभव तो दरार के लिए क्रैक। देखिए कठिन के लिए असंभव अगर देखा जाए तो इम्पॉसिबल एंड हार्ड, तो जो चीज कठिन होती है उसको करना असंभव सा होता है। दरार व्यर्थ रिलेट नहीं कर रहा है, फाल थोड़ा सा रिलेट कर रहा है। दरार की मरम्मत कर देंगे तो फिर ये इससे रिलेट नहीं करेगा, अपोजिट टाइप हो जाएगा, वाटर से रिलेट नहीं होगा। Then the right answer will be fall, क्या हो जाएगा बी। ठीक है जी, बिल्कुल लास्ट में ही कराएंगे, बहुत बढ़िया। <laughs> चलिए नमस्ते नमस्ते। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आसान प्रश्न है, करने की कोशिश करिएगा। लिखा है एंकलेट को एनपीपी फटा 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 फटा, मीडियम को फटा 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 फटा। हम्म। देखो यार अभी तो मेरे को पता नहीं है, लोग बता रहे हैं कि भाई 22 अक्टूबर से हो जाएगा, 20 अक्टूबर से एग्जाम हो जाएगा, तो होपफुली हो जाना चाहिए। अच्छा अभी तक आपने सेशन को शेयर नहीं किया। आजकल यार ssctube पे ऐड बहुत आ रहे हैं ना, जब भी कोई खोलो फट से एक सबीर खान की फिल्म का ऐड आ गया। चलिए ट्राई करिए, 20 सेकंड दे दूं आपको, लीजिए 20 सेकंड में करने की कोशिश करिएगा। Good evening everyone. Anklet इसका क्या मतलब होता है? Don't know, नहीं पता, कोई बात नहीं, हमें पता करना भी नहीं है। लिखा है एन है, पी है, बी है, क्यू है, सी है, के है। क्या लॉजिक है आइए पता लगाते हैं। नंबर लिखने पे थोड़ा आसान हो जाएगा। 1, 14, 11, 12, 5, 20। ऐसा नहीं कि बगैर नंबर लिखे आप कर नहीं सकते, कर सकते हैं, बट थोड़ा सा एक्यूरेसी मेंटेन हो जाती है, गलती दूर से दिखाई दे जाती है। आप देख पा रहे हैं यहां पर एक बढ़ाया गया है, 1 प्लस किया है, यहां पर आपका 3 बढ़ा दिया गया है और यहां पर आपका 2 बढ़ाया गया। सिमिलरली, सिमिलरली नहीं, यहां पर इन्होंने 1 माइनस किया है, यहां पर इन्होंने 3 माइनस किया है और यहां पर इन्होंने 2 माइनस किया। तो लॉजिक अब हमारे हाथ में है, हम मीडियम को निकाल लेंगे, कोशिश करेंगे कि ऑप्शन से हो जाए। <coughs> तबीयत नहीं सही है यार, कभी कभी तो मुझे डर लगता है कि निपट ही ना जाऊं मैं, और कभी कभी लगता है निपट ही जाओ यार, रोज रोज का वही झंझट है ना, क्या करना है। मीडियम, अरे यार M E D I U M medium है, एम का वैल्यू 13, ई का 5, डी का 4, आई का 9, यू का 21, एम का 13। 13 में अपन एक ऐड करेंगे तो ये 14 हो जाएगा। यहाँ पे अपन को एन चाहिए, ये ऑप्शन नहीं है, ये ऑप्शन नहीं है।
नौ में से एक माइनस करेंगे तो देन एट हो जाएगा, लास्ट में एच होना चाहिए। जय जय भवनाय, बाकी करने की जरूरत नहीं थी, है क्या? करा दूं? चलो भाई, तेरह में तीन माइनस करोगे दस आएगा, इक्कीस में दो माइनस करोगे उन्नीस आएगा, एस हो जाएगा। फोर में आप थ्री माइनस करो, फोर में थ्री ऐड करोगे तो सेवन हो जाएगा, यानी जी हो जाएगा। पाँच में दो ऐड करोगे तो सेवन हो जाएगा। तो then the right answer will be D. Almost सभी ने कर लिया था ये, ऑलमोस्ट सभी ने कर लिया था, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट वन ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका सिलॉक से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? सिलॉक से जुड़ा हुआ है। देखिए आजकल हर सारी क्लासेस जो हो रही हैं वो हमारी थोड़ी सी लेट हो जा रही है, एक दो मिनट, एक दो मिनट, एक दो मिनट। एक्चुअल में थोड़ा सा की का प्रॉब्लम चल रहा है, मतलब हम जो की यूज़ करते थे वो बदल जाती है अचानक से, तो इसकी वजह से क्लास से प्रॉब्लम चल रहा है। ये एक टेक्निकल इशू है, ये मेरी आदत नहीं है कि मैं क्लास में लेट आऊँ। आज भी अभी जैसे मैं सुबह वाली क्लास में भी लेट हो जाता हूँ, अभी भी लेट हो जाता हूँ, तो जब सेशन लाइव नहीं होता है तो मुझे अपनी की को चेंज करना पड़ता है, तो उस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लगता है। हम लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं कि किस तरीके से एक यूनिफॉर्म की रखी जाए जिससे हम सेशन को सही समय पर लाइव कर सकें। तो आप इस पर नाराज मत होना कि ये रोज रोज लेट हो जाते हैं। बाकी जो पुराने पढ़ने वाले हैं उनको पता होगा कि मैं लेट नहीं होता हूँ, तो आपको ध्यान रखना है। ऑल स्काईज आर क्लाउड, यानी कि ऑल स्काईज आर क्लाउड, तो आपको नाराज नहीं होना है ना मुझसे। And all clouds are rain, all clouds are rain, R for rain लिखा है। Some skies are cloud, skies और क्लाउड में सम का रिलेशन है, दैट इज करेक्ट. स्काई और क्लाउड देख लीजिए, एस का गोला देख लीजिए, सी का गोला देख लीजिए, दोनों के बीच में रिलेशन आपको मिल जाएगा, तो ये है। फिर उसके बाद आपको लिखा है ऑल क्लाउड और स्काई, ऑल क्लाउड स्काई नहीं, ऑल स्काई आर क्लाउड, तो ये गलत हो जाएगा, केवल और केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करेगा, तो then this is the right answer कि हमारा बी आ जाएगा। ठीक है, कर लोगे, सभी का आ गया, बहुत बढ़िया। अगला करो, एक सीरीज है आपके सामने, इसे ट्राई करने की कोशिश करिए, इसे ट्राई करने की कोशिश करिए। नौ है, सात है, ग्यारह है, फिर उसके बाद ट्वेंटी नाइन है, क्या कर सकते हैं? ट्राई करो, आप ट्राई करो, बीस सेकंड में आपको देता हूं। अच्छा, एंकलेट फुटबॉलर एंकल में पहनते हैं। सुभाष दादा आप कल नहीं आए थे क्लास करने ना? नहीं आए थे ना? आया करो भाई, रोज आया करो आप लोग, क्यों चले जाते हो छोड़ छाड़ के। एक बार शेयर हो जाए वीडियो, बहुत प्यारा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अच्छा, अंदाजा कैसे लगेगा कि नौ से सात कैसे ला जाए? देखिए सबसे पहले तो मैंने आपसे बोला है डिफरेंस निकालो, लेकिन डिफरेंस आप उसी जगह निकालो जहां पे सीरीज मोनोटोनिकली इंक्रीज तो करे लेकिन बहुत तेजी से इंक्रीज ना करे। जैसे आपने यहां देखा, यहां पे नौ है और ऑप्शन आपके पास पहुंच गए हैं पांच सौ के आसपास, तो सीरीज बहुत तेजी से इंक्रीज कर गई, मतलब यहां पे मल्टीप्लीकेशन वाला कुछ मामला चल रहा है। तो यहां पर डिफरेंस निकालने का बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है। आइए ट्राई करते हैं, इसको नौ से सात लाने का कोशिश करते हैं। नौ से सात लाने का मेरे पास एक तरीका है कि मैं नौ में एक का मल्टीप्लाई कर दूं और दो माइनस कर दूं, पहला तरीका।
बाकी ये है नौ दूनी अठारह कर लेंगे, उससे नौ माइनस सात माइनस कर लेंगे, वो फलाना हो जाएगा। यहां पर मैं ऐसा कर सकता हूं, सात में दो का गुणा कर देता हूं और सात दूनी चौदह माइनस में तीन कर देता हूं। अभी ठीक लग रहा है कि यार एक का मल्टीप्लाई किया फिर दो का मल्टीप्लाई किया, क्योंकि सीरीज इंक्रीज कर रही है तो मैं मल्टीप्लीकेशन ट्राई कर रहा हूं। यहां पर मैंने किया तीन का मल्टीप्लाई किया और चार माइनस कर दिया, ग्यारह या तैंतीस में से चार माइनस हो गया। देखो अपने आप ही क्लिक कर रहा है ये ना। इसमें चार का मल्टीप्लाई करके देखता हूँ, चार नौ छत्तीस और चार दूनी आठ, तो आपको दिखेगा कि ये एक सौ सोलह आ रहा है। एक सौ सोलह में से पांच माइनस करेंगे एक सौ ग्यारह आ जाएगा। तो देन आई थिंक अब आपको लॉजिक समझ में आ गया है। एक का मल्टीप्लाई हुआ, दो का मल्टीप्लाई हुआ, तीन का मल्टीप्लाई हुआ, फिर चार का मल्टीप्लाई हुआ। तो अब अपने को क्या करना चाहिए, पांच का मल्टीप्लाई कर देना चाहिए और छह माइनस कर देना चाहिए। पांच का मल्टीप्लाई करूंगा और छह माइनस करूंगा तो पांच सौ पचपन में से छह चला जाएगा तो आ जाएगा फाइव फोर नाइन। क्लियर है एकदम, ठीक है, आ गया है समझ में, बहुत बढ़िया, सभी का आ गया, बहुत बढ़िया। अब रोज आऊंगा, बहुत बढ़िया कुलदीप, बहुत बढ़िया अभिषेक, बहुत बढ़िया अखिलेश, बहुत अच्छे, प्रमोद जी बढ़िया। अगला प्रश्न करिए, यहां पर एक एजम्पशन का क्वेश्चन आपके सामने है। मैं शायद मेरे पीछे छिप रहा है ये क्वेश्चन, नहीं छिप रहा है, दिख रहा है आपको, ठीक है, बहुत बढ़िया। जाओ जाओ एक बार और शेयर कराओ, टेलीग्राम पे शेयर कराओ, सबको बुला लाओ, ठीक है। सर आप चले गए थे, कहाँ चले गए थे? मित्रसेन मैथ, क्या नाम है आपका, मित्रसेन मैथ्स। एक समाचार पत्र में एक घोषणा हुई, सभी मनोरंजन कार्यक्रम में भाग लेने के लिए प्रेम पूर्वक आमंत्रित है और ये एकदम निःशुल्क है। तो कोई प्रोग्राम होने वाला है और उसमें सबको बुला लिया गया, डांस होगा वहां पर लग रहा। पाठकों की एक नगण्य संख्या समाचार पत्र में घोषणाएं पढ़ती है। A negligible number of reader read the announcement in the newspaper. अगर ऐसा होता तो समाचार को ऐड ना होता, ये उल्टा हो गया है। हमारे एजम्पशन को क्या कर रहा है ये, रिवर्स कर रहा है। रिवर्स का मतलब क्या, विरोध कर रहा है। विरोध का मतलब क्या बोलेंगे, कंट्राडिक्ट कर रहा है, कंट्राडिक्ट is the exact word. आमतौर पर व्यक्ति ऐसे मनोरंजन कार्यक्रम में भाग नहीं लेते हैं जो निःशुल्क है। ये भी आपके एजम्पशन को कंट्राडिक्ट कर रहा है। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर एजम्पशन ऐसा होता कि पाठकों की एक बड़ी संख्या समाचार पत्र में घोषणाएं पढ़ती है, then it will be correct. ठीक है, आप कहोगे सर संख्या के बारे में तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन आप सोचो कि जब उसमें घोषणा की गई है कि सभी मनोरंजन कार्यक्रम में भाग लेने के लिए प्रेमपूर्वक आमंत्रित है, तो इसका मतलब यह है कि जब ऐसे ही पेपर को हमेशा इस तरह के ऐड मिलते हैं जहां पर ज्यादा लोग उसको पढ़ते होते हैं। दूसरा, ऐसे मनोरंजन कार्यक्रम में भाग लेते हैं जो निःशुल्क होते हैं, क्योंकि वहां पर उसको निःशुल्क रखा गया है। क्यों? क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग भाग ले। तो ये दोनों ही एजम्पशन जो हैं वो यहाँ पर नहीं वैलिड होंगे, लेकिन अगर इनके उल्टे एजम्पशन होते, जस्ट अपोजिट एजम्पशन होते, तो वो दोनों ही यहाँ पर वैलिड हो जाते। तो ना तो एक ना तो दो नहीं थे, यहाँ पर दोनों ही क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। क्लियर है? बहुत बढ़िया। ये उल्टा बोल रहे हैं, उल्टा उल्टा बोल रहे हैं। चलो एक क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर है। यार बहुत आसान क्वेश्चन है, मैं आपको बीस सेकंड भी मतलब चलो दे देता हूं मैं बीस सेकंड, इन तुम भी क्या याद करोगे। स्टडी विद दीपक वर्मा, आजकल मैं देख रहा हूँ कि सबने चैनल बना लिए हैं, स्टडी विद दीपक वर्मा, मित्रसेन मैथ, एक रॉय मैथमेटिक्स आता है, मतलब सबके चैनल हो गए हैं, अच्छा लगता है। चलो ठीक है, बढ़िया बढ़िया, आइए ट्राई कर रहे हैं।
सर आपका एक वीडियो काफी वायरल हुआ था, अचानक कहीं गुम हो गए। कहीं नहीं, हो जाता है कभी कभी। मुजफ्फर वालों की अब नाम ग्रुप डी होगा कि नहीं होगा, कल ही आपको समझाया था यार, रोज रोज आप परेशान करते हो मुझे, मैं ही मिलता हूं आपको परेशान करने के लिए। पांच और सात, दो और चार, सत्रह और अठारह, ग्यारह और तेरह, बहुत आसान है। दो का डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है, दो का डिफरेंस, ऐसे ऐसे बच्चे वाले सवाल रहते हैं बीच बीच में, तो हमारा जो अलग हो जाएगा वो सी हो जाएगा। देखो कितना तेजी से आ रहा है सी, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे आते हैं, इसको अरेंज करना है इंग्लिश डिक्शनरी के मुताबिक। आपको देख रहे हो ना, ऑलमोस्ट 90% जो रीजनिंग रहता है वो सेम रहता है, बस आपका 10% इधर उधर हो जाता है। इसको आप करो, 20 सेकंड में आपको दे रहा हूं, मेरा गला सूख रहा है, टाइट है। सुनील यादव कह रहे सर कहाँ थे आप? यहीं थे भाई। डी आ रहा है, सबका डी आ रहा है, और ऑप्शन से कर लेते हैं, क्या कह कहते हो, ऑप्शन से किया जाए? आओ ऑप्शन से करते हैं। पहले तो ये पता लगाओ लास्ट में तीन तीन दो दिया हुआ है, तो तीन और दो में पहले कौन आएगा? तीन और दो को कंपेयर करते हैं तो डेन डेन, उसके बाद यहां पर यू लिखा है, यहां पे टी लिखा है, तो यू और टी में पहले कौन आता है? टी पहले आता है, मतलब तीन पहले आएगा, दो बाद में आएगा, तो ये दोनों ऑप्शन रॉन्ग है। अब इन दोनों में बात कर लेते हैं, इन दोनों में तीन और चार से मामला क्लियर हो जाएगा। तीन को और चार को कंपेयर कर लो, तो तीन और चार को अगर हम कंपेयर करें तो तीन और चार में पहले कौन आएगा? यहाँ पे डेन है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे ओ है, तो टी और ओ में पहले कौन होता है? ओ पहले आता है, तो यही वाला सही होगा। ऑप्शन से करो, जल्दी हो जाएगा, ज्यादा कंपेयर नहीं करने पड़ेंगे, ठीक है। अगला करते हैं, ये है आपका डेटा सफिशिएंसी, ये भी आपका सभी एग्जाम में आता है, सीबीटी टू में तो ये जरूर आएगा। ए बी सी डी और ई में सबसे मोटा कौन है? बीस सेकंड में उत्तर करें, करें भाई सभी लोग करें। इसमें सबसे मोटा कौन है? ए बी सी डी और ई के बीच में सबसे मोटा कौन है? ए जो है वो बी से मोटा है, ठीक है, अच्छी बात है। चार पांच आदमी दिए गए हैं, ए बी से मोटा है लेकिन सी से पतला है, अच्छा, लेकिन सी से पतला है मतलब सी ज्यादा मोटा है, और सी सबसे पतला नहीं है, सी सबसे पत, मोटा है या पतला है, बेकार एब्सर्ड जानकारी, कुछ समझ में नहीं आया क्या लिखा। ए केवल बी से मोटा है, अच्छा ए केवल बी से मोटा है, यानी कि अगर आप मोटाई के क्रम में इनको रखें तो एक दो तीन चार पांच लोगों को रखना है, तो ए केवल बी से मोटा है और ये ऐसी ही सिचुएशन आएगी।
सी ई से मोटा है और सी सबसे मोटा नहीं है, सबसे मोटा नहीं है मतलब सी को यहीं पे रखेंगे और ई से मोटा है तो सबसे मोटा कौन हो गया, डी, यानी दूसरे से उत्तर आ जाएगा। तो आपका अकेले दो जो है वो पर्याप्त है, इसलिए सही उत्तर बनेगा डी। तो जिन लोगों ने डी किया है वो फायदे में रहे, जिन लोगों ने सी किया वो घाटे में चले गए, और जिन लोगों ने बोथ किया वो पानी में चले गए। पहले वाले से तो कुछ भी पता नहीं चल रहा था यार, और दूसरे वाले में कुछ मिलाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। इन्होंने कहा कि ए केवल बी से मोटा है, तो ए, अगर ए केवल बी से मोटा है तो उस ए के बाद बी ही आएगा अकेले, और कोई नहीं आएगा। फिर वो बोले कि सी ई से मोटा है बट सी सबसे मोटा नहीं है, तो सबसे मोटा की जगह हमने छोड़ दी, तो सी को ई से मोटा बना दिया, और वो ए से पहले ही आने थे क्योंकि ए केवल और केवल बी से मोटा है, बाकी सबसे पतला है। ठीक है, कर लेंगे। शशि कुमार कह रहे हैं आउट ऑफ माइंड, ओके। कह रहे हैं सर ए और सी में रिलेशन कहाँ दी है? दी है बेटा, देखो कौन पूछा ये, कुलदीप लिखा है भाई, A is only fatter than B, A केवल बी से मोटा है। ये केवल वाला बहुत डेंजर होता है रे, केवल बी से मोटा है। मैं केवल आपसे होशियार हूं, यानी बाकी सबसे लद्दड़ हूं, बेकार हूं, मतलब बात समझ में आ रही? अभी क्लियर हो गया, अभी क्लियर हो गया कि रुकूं कि चलूं, बढ़ूं कि नहीं? फर्स्ट वाले में कोई जानकारी नहीं है, उसको मत भी पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। उन्होंने कहा है कि ए बी से मोटा है, ए मैंने बी से मोटा कर दिया, लेकिन सी से पतला है, और कह रहे हैं सी सबसे पतला नहीं है, सी सबसे पतला नहीं है तो वो तो हमें वैसे भी पता है, ये तो मतलब इस लाइन का तो कोई मतलब ही नहीं था, ये तो एब्सर्ड है। ठीक है, अभी हो गया, आओ क्लियर। अगले प्रश्न पे चलते हैं। आयरलैंड, डबलिन और ग्रीस के बीच में रिलेशन बताइए। चलो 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 चलो, हो जाओ तैयार साथियों। क्लियर है, बहुत बढ़िया। यार अभी बहुत सारे बच्चे हो गए थे, अचानक से बहुत कम हो गए, ऐसा क्यों करते हो भाई? आते हैं जाते रहते हो, आए आए करो तो जाया मत करो, जाया करो तो आया मत करो। आयरलैंड, डबलिन और ग्रीस के बीच में रिलेशन बताया जाए तो आयरलैंड की राजधानी है डबलिन, तो वो अंदर आ जाएगा, ग्रीस एक अलग ही हो जाएगा, अलग कंट्री हो जाएगा। तो A will be the right answer. ज्यादा टाइम वेस्ट मत करो इस सवाल पर, बेकार का सवाल, आराम से कर लो। ठीक है, बेकार नहीं मतलब अच्छा सवाल है। अगला करिए, डायरेक्शन का प्रश्न आ गया आपकी स्क्रीन पर। क्या लिखता है, प्रिया अपने घर से शुरू करती है और उत्तर की ओर सात किलोमीटर चलती है। किधर जा रही है? उत्तर की ओर सात किलोमीटर। फिर अपने दाईं ओर मुड़ती है और नौ किलोमीटर चलती है। अंत में वो अपने दाईं ओर मुड़ती है और सात किलोमीटर चलती है। वो अपने घर से कितना दूर है? आहा, बहुत दिनों बाद इतना आसान प्रश्न मिला। नौ। किस दिशा में है? इधर से इधर डायरेक्शन कौन सा होगा? पूर्व। सही उत्तर डी। कोई परेशानी नहीं, सवाल प्रैक्टिस के लिए था। इसे करें, डॉट सिचुएशन का पता लगाएं।
शेयर करते रहेंगे। आज काफ़ी सारे बच्चे हैं, मुझे अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी लग रही है। जिन्होंने लाइक नहीं किया भाई वो लोग लाइक वाइक कर दो। कम ही होते जा रहे हो, कहाँ ही कम होते जा रहे हो। शेयर वेयर करते जाओ, प्यार से एकदम दम लगा के शेयर कराओ। हम्म। आपको देखना है कि ये जो डॉट दिया हुआ है इट इज गिवन ऑन एक रेक्टेंगल में है और एक सर्कल में है। रेक्टेंगल और सर्कल के बीच में कॉमन करना है, तो अपना रेक्टेंगल और सर्कल के बीच में बहुत दूरी है, फायदा नहीं मिलेगा। रेक्टेंगल और सर्कल के बीच में कॉमन पोर्शन है, ट्रायंगल नहीं चाहिए था, B is the right answer. Rectangle और सर्कल के बीच में कोई भी कॉमन पोर्शन नहीं है। रेक्टेंगल और सर्कल के बीच में कॉमन पोर्शन है बट पूरे में ट्रायंगल आ गया है, तो ये भी हमारा सही नहीं है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, B is the right answer. B कर लेंगे, बहुत बड़ा, बहुत बढ़िया। लेट से आने वाले बाहर खड़े हो जाएं, क्लास के कोई बैठने की जगह नहीं है यहाँ पे। जो लोग लेट आए हैं वो लोग बाहर खड़े हो जाएं, चाहे अकाल हो चाहे महाकाल हो। प्रिंस को कोड किया गया है three five six nine eight seven. Nice को किससे कोड करेंगे, ट्राई करिए बीस सेकंड के अंदर। सिंपल है, डायरेक्ट कोडिंग होती है, कभी कभी हम ज़्यादा गणित नहीं लगानी चाहिए हमें। पी का तीन है, आर का फाइव है, आई का सिक्स है, एन का नाइन है, तो एन का नाइन हो गया, आई का सिक्स है तो आई का सिक्स हो गया, सी का एट है एट हो जाएगा, ई का सेवन हो जाएगा, तो nine six eight seven. Simple है। देखो कभी कभी इसको कैसे पता लगाना है, मतलब इसको ऐसे ही पता लगाना है, जिन अक्षरों का प्रयोग हुआ है अगर कोड भी उन्हीं अक्षरों का पूछा गया है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको उसी से डायरेक्ट कोडिंग कर देनी है। बहुत अच्छे, अगला करिए। दिए गए चित्र का मिरर इमेज निकालिए। <clears throat> क्या निकालना है, मिरर इमेज निकालने की कोशिश करिए। यहां पर बगल में रख देंगे, अगर नहीं दिया गया है तो यहां पे आप बगल में ही रख देंगे, ठीक है। चलो ट्राई करो। मिरर इमेज हमेशा एक चीज याद रखिएगा कि जब आप दाहिनी ओर मिरर देखते हैं, पहले आप कर लो फिर मैं आपको एक चीज बताता हूं, आप कर लो। हैप्पी नवरात्रि भाई, आज नवरात्र शुरू हो गए ना। बी आंसर करने लगे हैं, मुझे पता है सभी का सही आ रहा है। मैं आपको दो तीन चीजें बताता हूं, मतलब पहले तो एक दो चीजें बताऊंगा इसमें। सिंपल डायरेक्शन अपोजिट हो जाता है, अगर आपको एरो दिखाई दे रहा है तो उसका डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगा। जैसे आप देखिए ये जो अगर आप एक भी डायरेक्शन ले लें, ये डायरेक्शन क्या है, ये डायरेक्शन क्या है, तो इसका डायरेक्शन एकदम अपोजिट हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। जब आप मिरर पे देखेंगे, अभी क्या हो रहा है, ये अवे जा रहा है तो अवे ही जाएगा, मतलब मिरर से दूर जा रहा है तो मिरर से दूर ही जाएगा। तो ये वाला गलत है, ये वाला गलत है, अब दोनों के सही होने के चांसेस हो गए। दोनों में जो ऊपर है, जैसे ये प्लस का साइन ऊपर है तो ये ऊपर ही रहेगा, लाइन के ऊपर ही रहेगा, नीचे नहीं चला जाएगा। भाई आपने शर्ट पैंट पैंट रखा है तो जब आप मिरर में देखते हो तो शर्ट ऊपर ही रहती है ना, ऐसा तो नहीं होता शर्ट नीचे चलेगा पैंट ऊपर आ गया, होता है क्या? <laughs> नहीं होता ना। तो देन द राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, दूसरा आंसर बी कर लेंगे। बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट वन ट्राई करते हैं, इसको ट्राई करिए, आ, ध्यान से करिएगा थोड़ा सा, इसे करें। कह रहा सर बहुत दिनों बाद आपका सीए का क्लास नहीं किया, मैंने पढ़ा कि बहुत दिनों बाद आप मिले हो, बहुत दिनों बाद छुट्टी भी ली थी मैंने आज, थक जाता हूं मैं। एक दिन मैं सोच रहा हूं एक दिन आपको पूरा दिन दिखाऊंगी मैं क्या क्या करता हूँ। कभी कभी लगता है कि नहीं ज़्यादा हो जाएगा, मतलब ज़्यादा, मतलब आपको लगेगा यार ये वीडियो बना रहे हैं इस मामले में, दिन में तुम क्या करते हो हमसे क्या मतलब। उधर डालता हूँ रीजनिंग में राहुल मिश्रा व्लॉग वाला ने रीजनिंग, क्या नाम है, मैं अपने चैनल का नाम ही भूल गया, राहुल सर व्लॉग से रीजनिंग ऐसे कुछ करके, रीजनिंग व्लॉग्स व्लॉग वाला चैनल है जो, उस पर उधर बताऊंगा कि सुबह कितने बजे उठा, अब जा रहा हूँ यहाँ, अब ये कर रहा हूँ, अब वो कर रहा हूँ, पूरा बनाऊंगा एक दिन, ठीक है। चलो इसे ट्राई करते हैं, देखोगे। आंसर आ गया है, आई का वैल्यू है नौ, ये है टेन, ये है इलेवन, ये है ट्वेल्व, ओके। यहाँ पे सिक्सटीन है, नौ में सात जोड़ा गया सिक्सटीन आ गया, दस में सात जोड़ा गया सत्रह आ गया, ग्यारह में सात जोड़े अठारह आ गया और उन्नीस आ गया। मतलब आपको बस सात जोड़ना है और फिर डायरेक्ट लिख देना, ठीक है। आर क्यू पी यू यहाँ पे एटीन है, यहाँ पे सेवनटीन है, यहाँ पे सिक्सटीन है, यहाँ पे फिफ्टीन है। अपन को पुराना वाला प्राप्त करना है, यानी पीछे जाना है, तो हमको अठारह में सात माइनस करना पड़ेगा, तो के आ जाएगा, एक ही ऑप्शन है, बाकी करने की आवश्यकता नहीं है भाई। सत्रह में सात माइनस करेंगे दस आ जाएगा, सोलह में सात माइनस करेंगे नौ आ जाएगा, ठीक है। हाँ जी, के जे I H clear है, बहुत बढ़िया। अगला करिए, आपको बताना है, खुद पढ़ो ये, मैं नहीं पढ़ूंगा, आप खुद पढ़ो इसको, देखते हैं कितने लोग समझ पाते हैं। फटाक से पढ़ो और एक बार यार आज हंड्रेड करा दो, दिल से हंड्रेड करा दो, बीमारी में पढ़ा रहा हूं आज, अब आया थोड़ा जोश में। आपको बताना है दिए गए पासे के विपरीत सतहों बिंदु का योग प्रत्येक अवस्था में सात है, तो बताओ निम्न में से कौन सी स्थिति सही है। आप देखेंगे तो चार के अपोजिट तीन होना चाहिए, क्योंकि इन्होंने कहा हर बार सात है, तो चार के अपोजिट तीन आएगा तो ही ये सात बनेगा, इसमें तो नहीं हो रहा। छह के अगल छह और एक जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा, ये भी ठीक नहीं है। दो और पाँच की बात करें तो ये भी सात बन जाएंगे, ये भी ठीक नहीं है। हाँ ये ठीक है, दो के अपोजिट पाँच आ जाएगा, तीन के अपोजिट चार आ जाएगा, एक के अपोजिट छः आ जाएगा, मतलब आपको एक स्टैंडर्ड डाइस पता लगाना था। Then the right answer will be D. आ गया है समझ में? हाँ, राहुल सर रीजनिंग व्लॉग, ठीक है। चलो D is the right answer, clear है। अगला करो, थोड़ा सा जल्दी जल्दी बनाना है इसको फटाक से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन खटाक से करो, देखो कितना तेज करा रहा हूं मैं, अभी सत्ताईस मिनट भी नहीं हुए। ओपन डाइस से मैच कर लीजिए, कर लीजिए भाई।
क्या बात है, क्या बात है। हाँ जी सर, आप तो एग्जाम कुछ दिन पहले जी विपिन, इसका मतलब बड़े दिन बाद आए आप। मोहन पूर्व की ओर पांच मीटर चलता है, पूर्व की ओर पांच मीटर चलने का मतलब ये इधर गया पांच मीटर, फिर अपने दाईं ओर मुड़कर चार मीटर चलता है, फिर उसके बाद अपने दाईं ओर फिर मुड़ रहा है, ये दाईं ओर मुड़ेगा तो पांच मीटर और जाएगा, ठीक है। कितना बढ़िया बना है, कितना साफ साफ सीधा सीधा लाइन बना रहा हूं मैं। अब वो बाईं ओर मुड़ता है बीस मीटर चलता है, अब बाईं ओर मुड़ेगा, ये लाइन ध्यान रखिएगा सामने सामने आएगी ना। बाईं ओर मुड़ा और कितना गया, बीस मीटर गया, कितना मीटर गया, बीस मीटर। फिर वो अपने दाईं ओर मुड़ता है और बीस मीटर चलता है, दाईं ओर मुड़ेगा और फिर बीस मीटर जाएगा। रुक जा भाई। तो प्रारंभ यहाँ थिएटर पहुंचे हैं वो, तो प्रारंभिक बिंदु के संबंध में उनकी स्थिति की डायरेक्शन क्या है, मतलब अब आपको ये डायरेक्शन निकालनी, कौन सी डायरेक्शन पे है वो। अगर यहाँ से खड़े होकर देखें तो कौन सी डायरेक्शन, नीचे जाएंगे तो साउथ हो जाएगा, इधर जाएंगे तो वेस्ट हो जाएगा, तो then the right answer is south west. Clear है, कोई परेशानी, कोई शक या सवाल नहीं। अगला, अगले पे जाऊं, ब्रजेश दीक्षित, अभिषेक राजपूत, कुंती वर्मा, आकाश बोल्ट। बोल्ट आया है, बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है तू ज्यादा क्लास कर रहा है तो। अखिलेश पाठक, आज फुर्सत मिल गई लग रहा है तेरे को। सुभाष, राकेश, शशि, हाँ डिजिटल सर एएसआई के लिए पढ़िए भाई, यही पढ़िए, आपको ज़्यादा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये देखो कितना प्यारा सा क्वेश्चन है। नगर प्राधिकरण ने व्यक्तियों से अपील की है कि पानी की खपत कम कीजिए क्योंकि यहाँ आने वाले सप्ताहों में जल की भीषण कमी हो सकती है। इसके हिसाब से एजम्पशन क्या है? एजम्पशन आप क्या बनकर चेक करेंगे, नागरिक प्राधिकरण बनकर चेक करेंगे। ये आपने अपील की है, आपने अपील क्यों की है, कैसे की है, वो सब आपके ऊपर डिपेंड करेगा। हाँ अखिलेश पाठक डेली रहते हो, अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया। Alip Majumdar very good, creator Surya Asurya, Mukesh Kumar Kashyap, Suyesh Rai. अच्छा कहाँ से हो सब लोग आज ये बताओ, कहाँ कहाँ से आज देख रहे हैं, मतलब ये जो क्लास है ये कहाँ कहाँ तक, देश के किस किस कोने तक जा रही है, ईमानदारी से बताना। बरमुंडा अरमुंडा मत लिखने लगना कि बरमुंडा ट्रायंगल से हैं और अमेरिका से हैं, वैसा मत लिखना, ईमानदारी वाला बताना कहाँ कहाँ से हो, इसे बताइए। तबीयत यार ठीक है अभी, अभी थोड़ा ठीक है। जबलपुर एमपी, दिल्ली से हैं सचिन कुमार, क्राइम सिटी मुजफ्फरनगर। अरे दाकेंद्र ऐसे मत बोला करो। निकट भविष्य में वर्षा बिल्कुल नहीं होगी, ऐसी तो कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है, बिल्कुल नहीं होगी, हो सकता है कि ना हो, कम होने की संभावना है, कह नहीं सकते। व्यक्ति नागरिक अधिकारियों की सलाह का पालन करने के लिए तैयार है, people are ready to follow the advice of civil authority, correct है ये।
क्योंकि हम क्या चेक कर रहे हैं, एजम्पशन चेक कर रहे हैं, है ना, क्या चेक कर रहे हैं, एजम्पशन। एजम्पशन जिसको हम लोग एज्यूम करते हैं और फिर बोलते हैं। जैसे हम अगर मान लो हमें लगे कि ये जो नागरिक हैं, ये जो व्यक्ति हैं, ये हमारी बात नहीं मानेंगे, हम नागरिक प्राधिकरण के, हम नागरिक प्राधिकरण के यानी कि सिविल अथॉरिटी हैं, सिविक अथॉरिटी हैं, हमें जरा भी लगे कि भाई हमारी बात नहीं मानी जाएगी, तो क्या हम अपील करेंगे लोगों से? नहीं करेंगे। एजम्पशन है कि वो मानेंगे मेरी बात। अब वो माने ना माने, दैट इज वो कंक्लूजन का पार्ट है, वो माने ना माने वो अलग बात है, ठीक है। हाथरस से हैं संजय कुमार जी, क्रिएटर सूर्या वाराणसी से हैं, कानपुर से हैं, study with Deepak Verma, oh my god, Rajasthan से हैं, बरेली से हैं, थोड़ा ऐसा लिखो, यू स्टेट स्टेट लिखो, नालंदा। सर तैयार हैं तो तैयार होगी। हाँ, यूपी रामपुर, राजस्थान से प्रमोद जी, बरेली, बहुत बढ़िया। ज्योति प्रकाश कटक उड़ीसा से हो ज्योति, आज बड़े दिन बाद आए हो क्लास में, तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन जो था वो हमारा करेक्ट था, ठीक है ना, करेक्ट है, सभी को समझ में आ गया। सीतामढ़ी बिहार से, देवरिया से, अनुज राजपूत कानपुर काकादेव से, अरे यार दिनेश दत्ता यूपी में कल्याणपुर से। <laughs> दत्ता आया है, अच्छा, चुपचाप क्लास करता है आजकल। कैलाश से हूँ, पर्वत से हूँ, जय महाकाल। West Bengal Ali Majumdar, okay thank you. Saurabh Jeevan Singh Amroha से। चलो अगला क्वेश्चन ट्राई करते रहो, तब तक मैं नाम पढ़ता हूँ। जीवन सिंह, संजय कुमार बघेल यूपी से, जीवन सिंह अमरोहा से, ब्रजेश दीक्षित कानपुर से, सुयस राय गोरखपुर से, Saurabh Dutta Durgapur West Bengal, very good. मेरा कमेंट नहीं दिखा सर जी, दीपा नहीं, आपका नहीं दिखा दीपा अभी तक। मुकेश उत्तर प्रदेश रामपुर। सर सच में बोर्ड लगा है क्राइम सिटी मुजफ्फरनगर, अच्छा कानपुर किदवई नगर से, तुमसे मिलते हैं दीपक। मेरा नाम नहीं है क्या सर जी? है मनीष कुमार जी। राम जी यूपी बलिया से। संजय कुमार बघेल सर मैथ का प्रैक्टिस कहाँ मिलेगा? रविंद्र सर करा रहे हैं, रविंद्र सर से मैंने बोल दिया है, वो आपके लिए लेकर आने वाले हैं एक प्रैक्टिस सेट, कोशिश करेंगे जल्दी से शुरू हो जाए। चंपारण बिहार से प्रेम कुमार, बहुत बढ़िया। आंसर करिए इसका, सवाल का उत्तर भी करते जाए। सौरभ कुमार बिजनौर से, I am from Kolkata West Bengal, Deepa, okay. आपका अपना भी बता दीजिए यूपी में कहाँ से? अरे मेरा नहीं पता, मेरा कानपुर से हूँ भाई। फाइव फिफ्टी थ्री आंसर किया है ज्योति प्रकाश दास ने, वेरी गुड ज्योति, करेक्ट पकड़े हो। तेईस बयासी एक सौ छप्पन है, सैंतालीस अट्ठाईस तीन सौ छप्पन है, इकसठ तिरसठ जो है पता लगाना है। दो और तीन का डिफरेंस एक है, तीन और आठ का डिफरेंस पाँच है, आठ और दो का डिफरेंस छः है, चार और सात का डिफरेंस तीन है, सात और दो का डिफरेंस पाँच है, सिर्फ अंतर लेना है, दो और आठ का डिफरेंस छः है, छः और एक का अंतर पाँच होगा, एक और छः का अंतर फिर पाँच होगा, छः और तीन का अंतर फिर तीन होगा। तो then the right answer is five fifty three.
आ जाएगा समझ में, क्लियर है सभी को। यूपी के बाक्सू, आप पाकिस्तान से भी हैं लोग यहाँ पर, मिसाइल मिसाइल मत गिरा देना यहाँ पर। क्लियर रहा ये क्वेश्चन। अगला करो, किसी कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? एक लड़का वो आया करता था, क्या नाम है यार उसका, पहले दिनेश, क्या नाम था यार उसका, अरे वो पाठशाला में आया करता था, उस लड़के क्या नाम है, बुलेट उलेट, वो बुलेट उलेट में नौकरी करने लगा था, खूब सारे फेसबुक में पोस्ट डालता। चंदन, चंदन कहाँ है आजकल? हरिदा कक्षा की लड़कियों में शीर्ष से दसवें स्थान पर। आपको बताना है कक्षा में कुल कितने छात्र हैं। बनारसी बाबू जी मनीष बताएं क्या चाहते हैं। मरकहा सांड, हाँ मरकहा सांड भी था एक। बनारसी बाबू, हाँ हाँ। चंदन गया चांदनी के पास, शादी हो गई क्या उसकी? नहीं, वो भी अच्छा था। ये देखो लिखा है कक्षा में कुल कितने छात्र हैं ये बताना है। तो देखिए टोटल आप कब निकाल सकते हैं, किसी लाइन में टोटल आप तब निकाल सकते हैं जब आपको किसी एक व्यक्ति की, किसी एक व्यक्ति की लेफ्ट और राइट दोनों पता हो तो आप टोटल निकाल लोगे। लिखा है हरिदा की जो रैंक है वो कक्षा की लड़कियों में शीर्ष से दसवें नंबर पर है। ओके, हरिदा लड़कियों में दसवें नंबर पर है, नीचे से कौन से नंबर पर है पता नहीं चल रहा, पहले से तो नहीं उत्तर आया। सुरेश शीर्ष से पंद्रहवें स्थान पर है तथा हरिदा और सुरेश के बीच में पांच छात्र हैं। सुरेश शीर्ष से पंद्रहवें स्थान पर है और हरिदा और सुरेश के बीच में पांच छात्र हैं। लड़की और लड़का जानकारी पूरी है नहीं पीछे से भी, तो दोनों ही करके भी हम उत्तर नहीं दे पाएंगे। Then the right answer will be C, इनमें से कोई भी नहीं। लिथुआनिया से है, लिथुआनिया की राजधानी बताना जरा, लिथुआनिया से है। चलो इसे ट्राई करो, नंबर ऑफ ट्रायंगल पता लगाना। इसमें दो ट्रायंगल इतने विचित्र तरीके से छिपे हुए हैं, मजा आ जाएगा आपको। करो जरा, कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल है यहां पर। यहां केवल यूपीएसआई की तैयारी चल रही है, जी नहीं, यहां पर रेलवे की तैयारी चल रही है, यहां पर एसएससी की तैयारी चल रही है, यहां पर यूपीएसआई की तैयारी चल रही है, यहां पर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी चल रही है, यहां पर रीजनिंग पढ़ाई जा रही है। आप किसी भी एग्जाम के लिए पढ़िए और लाभ पाइए। ठीक है राजेंद्र जी, एक बार आप सभी लोग लाइक कर दें वीडियो को, अभी तक बहुत सारे लोगों ने लाइक नहीं किया, मैं देख पा रहा हूं। सवाल में उत्तर बताइए। सोलह आ गए हैं, ज्योति प्रकाश दास ने अठारह गिन लिए हैं इसी बीच, कुछ लोग दीपा दास ने भी इसमें अठारह गिन लिए हैं, कुछ लोग सोलह गिन पा रहे हैं। देखो बहुत आसान है, बहुत आसान है, बहुत आसान कैसे है? सबसे पहले आप केवल इस पार्ट को देखो, किस पार्ट को देखो, ऊपर वाले पार्ट को देखो। यहां पर कुल कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हैं? यहां पर आपके पास एक, दो और तीन नंबर ऑफ ट्रायंगल है। कितने हो गए? तीन। इसके बाद नीचे जाते हैं, यहां पर देखते हैं, यहां पर एक, दो और तीन, यहां पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल है? एक, दो और तीन, तो तीन और तीन कितने हो जाएंगे? छह नंबर ऑफ ट्रायंगल हो जाएंगे। कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हो गए? छह नंबर ऑफ ट्रायंगल हो गए। कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हो गए? छह नंबर ऑफ ट्रायंगल हो गए। छह गिन लिया आप लोगों ने? एक सेकंड रुकिएगा। छह नंबर ऑफ ट्रायंगल हो गए, ठीक है। छह के बाद यहाँ पर देख लो, यहाँ पर कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल हो जाएंगे? एक, दो, तीन, तो तीन यहाँ पर हो गए। छह और तीन नौ ट्रायंगल हो गए। नौ के बाद आप देखो ये भी एक उल्टा वाला है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, इस पे भी तीन है, एक दो और मिलाकर के तीन, तो नौ और तीन कितने हो गए? बारह। बारह के बाद तेरह, तेरह के बाद चौदह, चौदह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सोलह, चौ-, तेरह ये वाला, चौदह ये वाला, पंद्रह ये वाला और सोलह ये वाला। सोलह मिल गए, सोलह सभी को मिल गए। सोलह के बाद आपको जो नहीं मिला है वो ये वाला नहीं मिला था, सत्रह नंबर ये है और अठारह नंबर ये है, तो राइट आंसर इज एटीन। करेक्ट कितना हो जाएगा? एटीन हो जाएगा। कर लेंगे, हम्म, ठीक है, आ गया है समझ में। <laughs> राइट आंसर कितना हो जाएगा? एटीन, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूँ, इसे करिए। एक क्वेश्चन है सीरीज का, आपको पता ना है नेक्स्ट वन क्या आने वाला है, अगला नंबर पता लगाइए। बीस सेकंड से ऊपर का नहीं है, बीस सेकंड में हो जाएगा। डायरेक्ट है, मतलब क्लिकेबल है, क्लिक करेगा, बहुत आराम से क्लिक करेगा, फालतू वालतू का नहीं है। धन्यवाद अमित यादव जी। हाँ, थर्टी फाइव है, देन थर्टी फाइव है, देन थर्टी थ्री है, देन थर्टी थ्री के बाद नाइन्टी नाइन है, फिर देन नाइन्टी फाइव है, फिर फोर सेवेंटी फाइव है। सीरीज तेजी से इंक्रीज की है, तो सब कुछ है यहाँ पर, बहुत बढ़िया। देखिए थर्टी फाइव से थर्टी फाइव लाने के लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, या तो जीरो ऐड करो या फिर वन से मल्टीप्लाई कर दो। यहां पर देखिए क्या हो रहा है, यहां पे आपका दो माइनस किया गया है, यहां पर आप देखेंगे कि तीन का मल्टीप्लाई किया गया है, फिर आपका चार माइनस किया गया है। तो आप समझ रहे हैं कि एक तीन और अल्टरनेट में मल्टीप्लाई चल रहा है और अल्टरनेट में माइनस चल रहा है, सब्ट्रैक्शन चल रहा है। पहले दो का माइनस हुआ, फिर फोर का माइनस हुआ, तो आप पांच का मल्टीप्लाई करके अपन किससे माइनस कर देंगे, अपन छह माइनस कर देंगे। फोर सेवेंटी फाइव में से सिक्स माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा फोर सिक्सटी नाइन। क्लियर है, आसान था, बहुत बढ़िया, कोई ऐसा तो नहीं था बवाली था नहीं। अगला आगे आएंगे, बवाली सवाल भी आएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ आपको करने हैं। बाईसवां इसे ट्राई करिए फटाक से।
बाईस नंबर ट्राई करिए। आपको बताना है कि जब आप इसे ओपन करोगे तो कौन सा फिगर आपको नजर आएगा। तो इसकी फोटो खींच लो और उसको मैच करा लो। फोटो खींचने का मतलब यह है कि आप इस पार्ट में, ये पेपर का ये वाला पार्ट जो है, इसकी फोटो मैच कराओ। क्या यहाँ पे फोटो मैच कर रही है? नहीं कर रही है। यहाँ पे तो सवाल ही नहीं उठता। क्या यहाँ पे फोटो मैच कर रही है? नहीं कर रही है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो फोटो मैच कर जाएगा। जो है सो रहेगा, जो है सो रहेगा, क्योंकि ये आत्मा है, अजर अमर है। यहाँ पे है तो सब जगह होगी, अगर यहाँ नहीं है तो मतलब इसकी फोल्डिंग फिर ओपन नहीं हो पाएगी। A is the right answer. कर लेंगे, ये तरीका समझ में आ गया है ना, जो होगा सो दिखेगा, जो होगा सो रहेगा। यहां पर ध्यान रखिएगा, आपको पता लगाना है कुल कितने आयत हैं। क्या पता लगाना है? कुल कितने आयत हैं। ठीक है, इसे ट्राई करिएगा। पुष्पजीत सरकार जी, thank you so much, धन्यवाद भाई। लेकिन फिर भी लोग मुझे नहीं देखते, आज नहीं कल देखेंगे, जितने देखते हैं उतने ही बहुत हैं, जिनसे मिलता है उनसे प्यार भरपूर मिलता है, बहुत है। आइए देखते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ रेक्टेंगल काउंट करना है। नंबर ऑफ रेक्टेंगल काउंट करते टाइम एक चीज आप याद रखें कि आप जब भी रेक्टेंगल काउंट करें तो डायरेक्टली मैं काउंट करा दूं, डायरेक्टली काउंट करा देता हूं। जैसे मैं आपको इसको बना के दिखाता हूं तो आप जल्दी से काउंट कर ले जाओगे। अभी क्या है, इसमें सिर्फ रेक्टेंगल काउंट करने हैं, वो मैं आपको बता रहा हूं क्यों इसमें ऐसा हो रहा है, क्यों ऐसा करना है आपको। ये जो है ये वर्ग है सारे, अभी सब वर्ग है, ये हमें काउंट नहीं करने थे, हमें सिर्फ रेक्टेंगल काउंट करना था। अगर मैं ये वाली एक लाइन ड्रॉ करूं, देखना ऊपर वाली एक लाइन ड्रॉ करूंगा तो इससे कितने रेक्टेंगल बने समझना। एक आपका ये वाला रेक्टेंगल बन गया, दिखा आपको, एक आपका ये वाला रेक्टेंगल बन गया, दिखा आपको, दो, और एक आपका ये वाला रेक्टेंगल, नहीं ये नहीं रेक्टेंगल है, ये पूरा एक बड़ा रेक्टेंगल हो गया, तीन, और एक आपका बड़ा रेक्टेंगल ये है, चार। ठीक है, मैंने पहले चाहता तो उधर काउंट कर देता, लेकिन मैंने वो चार रेक्टेंगल काउंट नहीं किए थे। आप चाहें तो कर सकते हैं कि हर लाइन से, इस लाइन की वजह से कितना रेक्टेंगल बन रहा है, इस लाइन की वजह से तीन रेक्टेंगल बन रहा है। कौन सा? एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला नीचे वाला। तो हर लाइन की वजह से तीन रेक्टेंगल बन रहा है, आप ये समझ सकते हो। या फिर ऐसा कर लो, एक और तरीका है वो ज्यादा अच्छा हो जाएगा, इसको ऐसे कर लो। अभी आप बताओ इसमें कितने रेक्टेंगल हैं, तो आप पाओगे इसमें चार रेक्टेंगल हैं। चार कौन कौन से हैं? एक आपका बड़ा वाला ये है, एक आपका बड़ा वाला ये है, एक आपका बड़ा वाला ये है और एक आपका बड़ा वाला ये है। तो ये आपके चार रेक्टेंगल हो गए। एक लाइन बनाते हैं तो कितने रेक्टेंगल बनते हैं? एक ये रेक्टेंगल बनता है, एक ये रेक्टेंगल बनता है और एक बड़ा वाला ये रेक्टेंगल बनता है। तो एक लाइन पे तीन रेक्टेंगल है, चार ऑलरेडी हमारे पास है। तीन इस पे बनेंगे, तीन इस पे बनेंगे, तीन इस पे बनेंगे, तीन इस पे, तो बारह प्लस चार कितना हो जाएगा? सोलह। तो then the right answer is sixteen number of rectangle here. सत्रह कैसे हो गए?
है ना। सोलह इज द राइट आंसर। सत्रह कैसे हो गए, अठारह कैसे आ गया भाई? सोलह राइट आंसर है, अठारह का ही नहीं होगा। जो आप कर रहे हो वो गलत कर रहे हो। अगर मान लो इसमें वर्ग और रेक्टेंगल सब काउंट करने हो तो कैसे काउंट करोगे? सबसे पहले देख लो ये आपका है, इसमें अगर आप रेक्टेंगल काउंट करो तो कितने होंगे? इसमें रेक्टेंगल और वर्ग सब काउंट हो जाएंगे। वन टू वन टू, तीन गुणे तीन, कंफ्यूजन ना रखो इसलिए मैं दोबारा बता रहा हूं। नौ रेक्टेंगल ये हो गए, नौ रेक्टेंगल ये हो गए। नौ के बाद एक लाइन की वजह से कितने रेक्टेंगल आएंगे? एक ये आएगा, एक आपका ये वाला आएगा और एक आपका ये आएगा। तो नौ के बाद एक लाइन पे तीन रेक्टेंगल, एक लाइन पे तीन, एक लाइन पे तीन, एक लाइन पे तीन, तो ये कितने हो गए? तीन चौके बारह, बारह और नौ कितने हो गए? इक्कीस। इक्कीस में से पांच वर्ग है। कौन से पांच वर्ग है? देखो एक दो तीन चार और एक बड़ा वाला, पांच वर्ग है। तो इक्कीस में से पांच वर्ग हटा दोगे तो सिर्फ रेक्टेंगल बचेंगे। Then the right answer is सोलह। ऐसे कर लो। सबसे बड़ा बाहर वाला वर्ग है, स्क्वायर है, वो रेक्टेंगल नहीं है। Sixteen is the right answer. आपको इसमें स्क्वायर नहीं काउंट करने थे, आपको सिर्फ रेक्टेंगल काउंट करने थे। किलर है सबसे आ गया, किलर है, क्या हो गया? हाँ killer, B is the right answer. इसमें स्क्वायर नहीं काउंट करने थे, <laughs> ध्यान से समझ के करिएगा। अगला देखिए, आ आ हम्म, मैं सही बता रहा हूं, कसम से गालियां निकलनी होंगी ना मेरे लिए सवाल देख करके। रविन्द्रनाथ टैगोर गीतांजलि, मैक्सम गोर्की। आप कहोगे सर ये कैसा सवाल हो गया? हाँ हाँ जाइए भाई, सर पे दर्द हो रहा है, आराम करिए जाके आप। देखिए लिखा है रविन्द्रनाथ टैगोर की गीतांजलि है, मैक्सम गोर्की बहुत फेमस बुक है, मदर बहुत फेमस बुक है। B is the right answer. Midnight Children किसकी है? सलमान रश्दी की। यार एक बात तो है, current affairs पढ़ाते पढ़ाते नॉलेज इतना ज्यादा हो गया मुझे, कहीं भी खड़ा होता हूँ ना मतलब आग लगा देता हूँ। आज ही एकदम एक जगह बहस हो रही थी, जानते क्या हो तुम लोग, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। तो current affairs अगर आप एग्जाम की तैयारी नहीं करें तो भी पढ़ना चाहिए। क्राइम एंड पनिशमेंट जो है ये फॉइडर फाइडोर डोटोवोस्की की है, ये Mother is the right answer. कहोगे सर ये कैसा सवाल दे दिया। अगला ट्राई करिए। ओ एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर देवियों और सज्जनों ये रहा। एनकेटी नहीं आ रहा क्या? ये बात एनकेटी नहीं आ रहा आजकल। एनकेटी करके एक लड़का आया करता था ना, एनकेटी current affairs में धुआंधार कमेंट करता है, वो दिमाग खराब कर देता है ऐसा कमेंट करता है। तो नहीं, मोदी के लिए नहीं हुई एक्चुअल में, आ, कुछ और चीजों को लिए, फ्रांस और उसको ऑस्ट्रेलिया को लेकर के हो गई थी कि फ्रांस ऑस्ट्रेलिया कुछ ऐसा रहा।
ऐसे भी आप मीडिया जैसे बाल का खाल निकाल रहे हैं, मतलब दत्ता। अच्छा दत्ता खा था कहाँ तू चार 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 पांच दिन से? और एक बार शेयर करके आओ वीडियो को, आज सौ कर लेते हैं हम लोग। 91 ज्योति प्रकाश दास, आकाश बोल्ट पहले, आकाश बोल्ट पहले, ज्योति प्रकाश दास बाद में। 91 कैसे कर लेते हो यार? चाय पे चर्चा, चाय पे चर्चा ना कहिए उसे, उसे दूध पे चर्चा कहिए। दूध लेने गए थे तो दो और तीन को अगर देखा जाए तो दो और तीन मिलाकर के तेईस हो जाएगा, सिर्फ मिलाना है, है ना, एक और एक ग्यारह जैसे होते हैं ना वैसे वाला मिलाना है। तो तेईस प्लस दो पच्चीस हो गया, छह और पांच मिलाएंगे तो पैंसठ प्लस दो सड़सठ हो जाएगा, एट और नाइन मिलाएंगे दो ऐड करेंगे तो that is ninety one. Clear है? आ गया कुछ नया लगा इसमें? कुलदीप कुशवाहा है, चला गया। ये ट्राई करो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सिक्स है, थ्री है, फोर है, तेरह है, बयासी है, थोड़ी मेहनत लगेगी इसमें, हल्की सी मेहनत लगेगी। क्लियर? एक बार प्यार से शेयर कराओ, मजा आ जाए। तुम्हें दूसरे की बीवियों की बड़ी चिंता है, महाकाल कह रहा है इसकी बीवी इसको छोड़ के भाग गई, तुम देखे रहो। हाँ बाकी समझदार को इशारा काफी, अपने मुंह से मैं बोलना नहीं चाहता हूं। इरशाद अब्दुल्ला, हेलो हेलो, आजकल कमेंट करने का मन नहीं करता, चलो ठीक है कोई बात नहीं। सेवन ट्वेंटी सेवन आंसर आ गया इसी बीच, कौन किया रे? महाकाल कर दिया। देखते हैं छह से तीन कैसे आएगा, छह से तीन छोड़ो, तेरह से बयासी कैसे आएगा? तेरह सत्ते इक्यानवे माइनस में नौ, चार छंग चौबीस माइनस में सात, नहीं चार सत्ते अट्ठाईस माइनस में सात, तेरह सत्ते इक्यानवे माइनस का नौ, सात है तो नौ घटाया, चार पंजे बीस माइनस में सात, अब सही है। तीन तिरका नौ माइनस में पांच, छह कम छह माइनस में तीन, एक है तीन है तीन है पांच है पांच है सात है सात है नौ है, तो अब आएगा नौ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ग्यारह घटाना पड़ेगा। नौ दूनी अठारह और आठ नौ ही बहत्तर, सात सौ अड़तीस में से ग्यारह घटाओ, सात सौ सत्ताईस, then the right answer is twenty seven. अब क्लियर है? कमलेश पाल बहुत पीछे चल रहे हैं, सोलह बता रहे हैं अभी, आ जाओ।
अच्छा वीडियो पीछे हो जाता है, कमेंट पीछे नहीं होता है ना। चलिए इसे ट्राई करिए। स्टेटमेंट है, सभी श्वेत रक्त कोशिकाएं लाल रक्त कोशिकाएं हैं। All white blood cells are red blood cells, some blood cells are red blood cells. अच्छा क्वेश्चन है। सभी रक्त कोशिकाएं लाल रक्त कोशिकाएं होना एक संभावना है। All blood cells are red blood cells is a possibility, correct है। जब कुछ का होता है तो ऑल के होने की संभावना होती है, पहला सही है। Some red blood cells are not, positive है तो निगेटिव नहीं लेना, पहला करेक्ट है, दूसरा सही नहीं है। ए विद राइट आंसर कर लेंगे। सभी को आया, केवल और केवल एक सही होगा, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसलिए ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? डी। समझ गए? जब आपसे ये कहा जाता है कि कुछ लड़के होशियार हैं, तो इसका मतलब है सभी लड़के होशियार हो सकते हैं, तभी तो कुछ हो रहा है, तो उसकी संभावना रहती है। आप ऐसे कह सकते हैं कि सर हमारे पास कुछ की जानकारी है, सभी के बारे में हमारे पास जानकारी नहीं है, आप ऐसे भी कह सकते हैं। तो जिसके बारे में जानकारी नहीं वहां संभावना लगा दीजिए। आपको सम ब्लड सेल्स के बारे में जानकारी दी गई थी, तो यहाँ पे ऑल के बारे में पूछ लिया तो आप कर सकते हैं। ठीक है, चलो इसे करिए। आज लग रहा है कि आज हम लोग हंड्रेड टच कर लेंगे। फिनलैंड, क्यूबा, कनाडा, जल्दी करो नहीं तो अभी वो आ जाएगा मिसिंग, क्या बोलते हैं उसको, सीटिंग, सीटिंग अरेंजमेंट कह रहा हूं मैं, अरे डिसीजन मेकिंग आ जाएगा तो भाग खड़े होंगे सब। फिनलैंड, क्यूबा, कनाडा और सेंट लूसिया में क्या अलग है? नहीं, सब नॉट में पॉसिबिलिटी नहीं होगी। फिनलैंड ये एक यूरोपियन कंट्री है, बाकी सभी कैरेबियन आइलैंड में आएंगे। क्यूबा है, कनाडा है, सेंट लूसिया अमेरिका में, ये सब किसमें है? अमेरिका में। सेंट लूसिया कंट्री है भाई, ये 194 कंट्रीज हैं अकॉर्डिंग टू यूएन। फिनलैंड अलग है, फिनलैंड एक यूरोपियन कंट्री है। चला गया, निकल गया। चलो इसको ढूंढो कहाँ छिपा हुआ है ये, इसको ढूंढो ये कहां पर छिपा हुआ है। सुयस राय कह रहे सर मेरा सही है। अरे जेडी कोरी छोड़ दो भाई उसको, लाइक तो कर सकते हो ना। ये कहां पर छिपा हुआ है ढूंढो।
D is the right answer. मैं दिखाऊं कहां पर है, ये देखो, आप देखोगे ये बाकायदा ऐसा है और यहां पर ये ऐसा आ रहा है, तो D is the right answer. Clear है, बहुत बढ़िया। बाकी और कहीं नहीं है, बाकी हल्का फुल्का कहीं टच हो गया, कहीं कुछ हो गया। सर नेटवर्क प्रॉब्लम है आज बहुत, कोई बात नहीं, आराम से करते हैं। 20 सेकेंड आपके, आप खुद पढ़ें और खुद करें। डी में छिपा हुआ है। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए नवीन कहता है कि उसकी ग्रैंड मदर की एकमात्र पुत्री मेरी ग्रैंड मदर की पुत्री है। दोनों आपस में क्या है? कॉइन्स वाला क्वेश्चन कौन सा कर, कह रहे हैं आप? उसकी ग्रैंड मदर की एकमात्र पुत्री मेरी ग्रैंड मदर की पुत्री है, यानी कि उसकी जो ग्रैंड मदर है वो मेरी ग्रैंड मदर है, उसकी ग्रैंड मदर और मेरी ग्रैंड मदर एक ही है, तो इसका मतलब मैं और वो क्या है, भाई भाई है। क्लियर है, समझ में आया ब्रो? Yes bro. कॉइन्स वाला कौन सा क्वेश्चन कह रहे हैं हम लोग देख लेंगे आपको। क्वेश्चन नंबर 34 फटाक से करें। आपको बताना है वायलिन, गिटार, बैंजो और बांसुरी और वाइला, इसमें से अलग क्या है? इसमें से अलग क्या है? वायलिन, गिटार, बैंजो, बांसुरी, वाइला। फ्लूट अलग है। बाकी अगर आप चार देखेंगे तो बाकी सभी में वो होता है, स्ट्रिंग होता है, तार होता है बजाने के लिए। क्वेश्चन आसान है बट क्लिक करने के ऊपर है, अगर क्लिक कर गया तो बहुत आसान लगेगा। बांसुरी, फ्लूट, बहुत शानदार। एक बार और शेयर कराइए प्यार से, तो अब अब हम हंड्रेड कवर कर सकते हैं आज। हंड्रेड हो जाता है तो थोड़ा सम्मानजनक लगता है कि हाँ चलो ठीक है, अच्छा लग रहा है। वेरी गुड ज्योति, बहुत बढ़िया, शानदार यार, मजा आ गया। 1845 is the right answer. क्यों? क्योंकि ये 70 है, 70 लिख सकते हैं चौदह पने सत्तर, दो से डिवाइड कर दीजिए, 14 इंटू फाइव कर दीजिए, 70 आ जाएगा। 18 को डिवाइड कर दीजिए 2 से 9 आ जाएगा, मतलब हा, हाफ में 5 को मल्टीप्लाई करना, दैट इज 45 कर लेंगे, बहुत अच्छा। प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चन करा दें बेटा, प्रोबेबिलिटी मैथ में आती है, यूपीएसआई में ये प्रोबेबिलिटी जो है वो मैथ में आती है, इवन किसी भी एग्जाम में प्रोबेबिलिटी मैथ में आती है। तो आप क्या चाहते हो तो मैं करा दूंगा एक प्रोबेबिलिटी के सारे क्वेश्चन जो आपके रीजनिंग लेवल के होते हैं वो मैं आपको करा दूंगा। इसे ट्राई करिए, ये भी एक आसान सा सवाल है। 14 22 से 70 के हिसाब से ग्रुप ढूंढना है, सेम ग्रुप कौन सा होगा, सेम ग्रुप कौन सा होगा, फटाफट से करिए। क्वेश्चन नंबर ट्राई करिए, क्वेश्चन नंबर 36। और आप सभी से गुजारिश है कि भाई वीडियो को और थोड़ा सा शेयर कराएं, दबा के शेयर कराएं। हम कहें शेयर कराओ तो तुम लोग कम हो गए।
थर्टी सिक्स, यहां पर कितना लिखा है?
चलेगा
सेवेंटी सेवन। सेवेंटी सेवन का मतलब यह है कि सेवन इसका और ग्यारह इसका, आधा आधा ले लो। क्या ले लो? आधा आधा ले लो, आधा आधा ले लो तो इसका नौ ले लो, इसका सोलह ले लो, हो जाएगा ये सोलह नौ ये एक सौ चौवालीस। हाफ हाफ ले लो, आधा आधा। हम्म प्रोबेबिलिटी करा दें। कितने लोग चाहते हैं प्रोबेबिलिटी करा दी जाए भाई, प्रोबेबिलिटी करा दी जाए, प्रायिकता करा दी जाए, जो समझ में नहीं आते वाले क्वेश्चन करा दिए जाए। चलो करा देंगे हम। इनपुट आउटपुट वाला पोल डाला था, उसका रिजल्ट क्या रहा मैंने देखा नहीं है। आकाश डाला था ना तुमने, मैंने देखा था, आकाश डाला तो था लेकिन उसके बाद देखा नहीं पोल का, अभी देखता हूँ रिजल्ट क्या आया। करा दीजिए, दीपा दास कह रहे हैं करा दीजिए, करा दीजिए, सब करा जी सर, करा देते हैं, करा देंगे। कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं मुश्किल से, मतलब मतलब आप ये माने चलो कि एक घंटे में खत्म हो जाएगी सारे क्वेश्चन एक तरफ से। एक लड़का जो अपने माता पिता की एकमात्र संतान है, बेसिक लेवल खत्म हो जाएगा, वो वाला लेवल नहीं खत्म होगा कि टीम बना लो फिर उनका ये करा लो वो करा लो, वो ना खत्म हो पाएगा। एक लड़का जो अपने माता पिता की एकमात्र संतान है, एक लड़की को अपने अंकल की माता के पुत्र के पुत्री के रूप में पेश करता है, लड़की उस लड़के से किस प्रकार संबंधित है? अरे हमें क्या मतलब यार, क्यों संबंधित है? ये ब्लड रिलेशन खून पी लेता है, खूनी रिश्ते। A boy who is single child of his parent introduces a girl as a daughter of his uncle's mother's son. समझना, अंकल की माता, समझते हैं। देखो अंकल मतलब हो गया या तो मामा होंगे या फिर चाचा होंगे। हम लोग पहले चाचा वाला केस पकड़ते हैं। अपने चाचा की माता, चाचा की माता यानी पापा की माता, पापा की माता यानी दादी की माता, दा, दादी, दादी के पुत्र यानी कि पापा, पापा की बेटी यानी कि बहन। बहन है क्या? Sister is the right answer. Cousin भी हो सकता है, ठीक है, कजिन भी हो सकता है। सेट थ्योरी प्रैक्टिस करा दीजिए। सेट थ्योरी अब पू, अब फिर पूरा मैथ है हमसे पढ़ लो, कभी सेट थ्योरी पढ़ लो, फिर कभी इंटीग्रल कैलकुलस भी हमको पढ़ा दो, आना जाना। सेट थ्योरी वेन डायग्राम से की जा सकती है। चाचा वाला केस हो गया, अब मामा वाला केस ले लो। मामा की मम्मी, मामा की मम्मी यानी नानी, नानी का बेटा फिर से मामा, मामा की बेटी, तो ये कजिन भी हो सकती है, ये कजिन भी हो सकती है और बहन भी हो सकती है, ठीक है। अब हम देख लो, अब समझो, लिखा है अपने माता पिता की एकमात्र संतान है, माता पिता की क्या है? एकमात्र संतान है। तो कजिन और सिस्टर में से कजिन ही ठीक रहेगा, क्योंकि फिर बहन नहीं होगी, क्योंकि उसके एक ही एक ही उसके कोई भाई बहन नहीं, तो यानी ये उसके चाचा की लड़की है या तो मामा की लड़की है, तो वो कजिन ही है। Then the right answer will be C. आ गया समझ में? मुझे बहुत अच्छा आता है इंटीग्रल कैलकुलस, बहुत तगड़ा।
चलो अब आ गए हैं डिसीजन मेकिंग में, कहीं जाइएगा नहीं। अब यहां पर आपको एक प्रतिष्ठित कंपनी में लोगों को चयन करवाना है। आप कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, शर्तें आपने क्या रखी हैं सुनिएगा। जिसको सेलेक्ट होना है अपने पेपर पे लिख लीजिएगा, पेन और पेपर उठा लीजिए फटाक से। दसवीं और बारहवीं में 75% मार्क चाहिए, ठीक है, ऐसे लिख लेना, दसवां बारहवां 75%, कंडीशन नंबर वन। ऐसे ही पेपर पे लिख लो छोटा सा, मैं लिखने का तरीका बता रहा हूं, जब आपके सामने आएगा तो आपको ऐसे ही करना है। दूसरा, यांत्रिक या सिविल इंजीनियरिंग, यानी कि या तो मैकेनिकल हो या फिर सिविल हो, उसमें 70% चाहिए, एकदम हाई फाई लड़का चाहिए इनको। तीसरा, 8 सितंबर 2016 को 25 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अच्छा, 8 सितंबर 2016 को 25 से ज्यादा, मतलब एकदम नौजवान चाहिए, 25 से लेस होना चाहिए, 25 से लेस। चयन परीक्षा में कम से कम 60%, यानी एंट्रेंस टेस्ट भी कराया है, एंट्रेंस टेस्ट में कितना चाहिए, 60% चाहिए। और पांचवा क्या, कैड का प्रोग्राम पूरा किया हो, सर्टिफिकेट किया हो। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन फॉलो नहीं होती, सी वाली, यानी अगर उसकी आयु जो है वो थोड़ी बहुत अधिक है लेकिन उसके पास एक वर्ष का अनुभव है, एक वर्ष से अधिक का अनुभव है, तो उस मामले को कंपनी के अध्यक्ष के पास भेज देना, ठीक है। अगर ई वाली फॉलो ना हो, यानी कि उसके पास सर्टिफिकेशन ना हो और तीस हजार रुपया देने को तैयार हो कम से कम, तो और स्नातक स्तर में उसके 75% मार्क हो, तो भी आपके कंपनी के अध्यक्ष के पास जाएंगे। कंडीशन नोट हो गई सारी, कंडीशन नोट आ गई, कंडीशन नोट हो गई सभी को। अब हाँ, अब देखते हैं, इसे ट्राई करते हैं। क्वेश्चन नंबर 38, इसे ट्राई करो, 20 सेकंड है आपके पास। नताशा के साथ क्या किया जाएगा, मार दिया जाएगा कि छोड़ दिया जाएगा? क्या किया जाएगा इनके साथ? देखिए, नताशा के 10वीं और 12वीं में 80% अंक है, यानी कि इन्होंने पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर ली है। 75% अंकों के साथ सिविल इंजीनियरिंग पूरी की है, दूसरी कंडीशन भी इनकी सेटिस्फाई है।
आठ दो उन्नीस सौ बानवे से सोलह दो हज़ार सोलह तक देखा जाए तो आयु जो होगी वो चौबीस साल के अराउंड हो रही है, वो भी ठीक है। चयन परीक्षा में साठ प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं, चौथी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है और ये पैंतीस हजार रुपए की राशि भुगतान करने के लिए तैयार है क्योंकि इनके पास कैड का सर्टिफिकेट नहीं है। किसका सर्टिफिकेट नहीं है? कैड का सर्टिफिकेट नहीं है। तो अगर उनके पास कैड का सर्टिफिकेट नहीं है और वो पैंतीस हजार रुपए करने को तैयार है तो उनको क्या करना चाहिए? स्नातक के नंबर देख लो, उनके ग्रेजुएशन के नंबर कितने हैं। ग्रेजुएशन में है सेवेंटी फाइव परसेंट है सिविल इंजीनियरिंग में। तो क्या करेंगे? मामले को अध्यक्ष के पास भेजा जाएगा। किसके पास भेजा जाएगा? मामले को अध्यक्ष के पास भेजा जाएगा। ठीक है, हाँ जी, हाँ कजीनी तो कराया है भाई कमलेश, अच्छा कमलेश पीछे चल रहा है वीडियो में। तो किसके पास भेजा जाएगा? क्योंकि इनके पास कैड का सर्टिफिकेट नहीं है। ये पॉइंट क्लियर हुआ, अच्छा है। अगला करो, इसे ट्राई करो। आदेश के साथ क्या किया जाएगा? बीस सेकेंड, मैं कंडीशन लिख दे रहा हूं तब तक। Tenth twelfth seventy five percent, mechanical या सिविल में सेवेंटी परसेंट है ना, सेवेंटी फाइव परसेंट है। आकाश ये सब नहीं होना चाहिए यहां पर, don't do this. D answer कर रहे हैं लोग। आइए देखते हैं। देखिए आदेश के पास जो है वो चयन परीक्षा में उन्होंने सिक्सटी फाइव परसेंट अंक हासिल किए हैं, कंडीशन वो सर्टिफिकेशन और पूरी कर रहे हैं। मैकेनिकल इंजीनियर में सेवेंटी फाइव परसेंट है, ये भी पूरा हो रहा है। पाँच सौ में से तीन सौ सत्तर नंबर है, लोचा हो गया। तीन सौ सत्तर नंबर का मतलब आप समझ रहे हैं कि इनके सेवेंटी फोर परसेंट है, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच चौको बीस। जबकि हमें क्या चाहिए थे? हमें चाहिए थे आपके टेंथ और ट्वेल्थ में सेवेंटी फाइव परसेंट। टेंथ और ट्वेल्थ में कितने चले थे? सेवेंटी फाइव परसेंट चाहिए थे। तो नताशा, ये जो आदेश है इनका चयन नहीं हो पाएगा, इनका चयन नहीं हो पाएगा। जानकारी तो दी गई है लेकिन इनका चयन नहीं हो पाएगा क्योंकि इनके सेवेंटी फोर परसेंट आ गए। हमें कितने चाहिए थे? हमें सेवेंटी फाइव परसेंट चाहिए थे। ट्वेल्थ में तो ठीक है, ट्वेल्थ में तो बारह सत्ते चौरासी और आठ बारह पंच सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर जा रहे हैं। दसवीं और बारहवीं दोनों में सेवेंटी फाइव से ऊपर चाहिए थे। बाकी तो ठीक था, हो जाता सिलेक्शन, बस टेंथ का मामला गड़बड़ कर गया।
ठीक है, आ गया है समझ में, मैंने देखा नहीं लेकिन फिर भी आप जवाब ना दें इस तरह के, इस तरह का करिए। फोर्टी नंबर ट्राई करिए, स्टेला का करिए, सवाल पे ध्यान रखो। सर आप पढ़ लेते हैं पर आंसर नहीं करते। प्रतिष्ठा शर्मा, क्या पढ़ लिया मैंने और आंसर क्यों नहीं करूंगा भाई मैं? ऐसे ऐसे इल्जाम लगाते हो तुम लोग मेरे ऊपर, हैं कि सर पढ़ लिया मेरे। चलो छः छः ग्यारह दो हज़ार ग्यारह को स्नातक पूरा किया है, इसकी जानकारी जरूरत नहीं थी। दसवीं में अस्सी प्रतिशत अंक है, बारहवीं में सेवेंटी फाइव, आहा तेज लड़का है। सिविल इंजीनियरिंग में एटी फाइव परसेंट है, बहुत तेज लड़का है। चयन परीक्षा में सिक्सटी फाइव परसेंट अंक हासिल किए हैं। कैट का पाठ्यक्रम भी पूरा किया है और इस समय इक्कीस वर्ष की आयु है। छः छः दो हज़ार ग्यारह में इक्कीस वर्ष की आयु है। और आपको आयु का कैलकुलेशन कब करना है? आपको आयु का कैलकुलेशन कब करना है? आठ सितंबर दो हज़ार सोलह को, और पच्चीस से कम होनी चाहिए, पच्चीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और ग्रेजुएशन के समय उनकी आयु कितनी बता रहे हैं? इक्कीस साल थी। ग्रेजुएशन के समय उनकी आयु कितनी बता रहे हैं? स्नातक स्तर की पढ़ाई पूरी करने के समय उनकी आयु इक्कीस वर्ष थी। दो हज़ार सोलह, इक्कीस से पाँच छब्बीस साल का हो जा रहा है ये। क्या लगे, नौकरी दे दे, ले ले इसे, सेलेक्ट कर ले। बताइए बताइए क्या करें, सेलेक्ट करें इसे? भाई ये बता रहे हैं स्नातक स्तर की पढ़ाई पूरी होने के समय वह इक्कीस वर्ष की थी और दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने स्नातक पूरा किया है, छः छः दो हज़ार ग्यारह। आयु का गणना कब करना है? आयु का गणना करना है आप यहाँ पे देख लो आठ सितंबर दो हज़ार सोलह। अब हम आयु इनकी निकाल ही लेते हैं कि इसमें कितने साल हमें ऐड करने पड़ेंगे। छः छः दो हज़ार ग्यारह को ये इक्कीस वर्ष की थी, छः छः दो हज़ार ग्यारह को वो इक्कीस वर्ष की थी और आठ सितंबर, सितंबर मतलब अगस्त सितंबर, आठवां महीना, आठ आठ दो हज़ार सोलह, पाँच साल दो महीने हो जाएगा, छब्बीस साल की हो गई है। सेलेक्ट करें। हम्म अच्छा जबरदस्ती है, सेलेक्ट कर लें। नौ महीने कैसे हो गए यार? दो हज़ार सोलह से दो हज़ार ग्यारह, उसने दो हज़ार ग्यारह में स्नातक पूरा किया है और दसवीं कक्षा में अस्सी परसेंट और बारहवीं में सेवेंटी, बाकी सब ठीक है। इक्कीस साल की हो चुकी है। अब बताओ सेलेक्ट करूं कि ना करूं? मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपसे जानना चाह रहा हूं। अच्छा हम आप पड़ोसी हैं, मैं पनकी, आप बर्रा से कहाँ? मैं बर्रा में नहीं हूँ। सितंबर नौवां है, हाँ ठीक है, चलो सितंबर नौवां है, ठीक है। सेलेक्ट नहीं होगी क्योंकि इसकी जो आयु है वो पच्चीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, साफ साफ लिखा हुआ है, इसको पढ़ो, ध्यान से पढ़ो। आठ सितंबर दो हज़ार सोलह को उम्र पच्चीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और अगर ये है तो उसके पास एक साल का वर्ष का अनुभव होना चाहिए, तब उसे हम कंपनी के अध्यक्ष के पास भेजेंगे। आइए देखते हैं कि उसके पास एक वर्ष का अनुभव है कि नहीं है।
अनुभव के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो उसको सेलेक्ट नहीं किया जाएगा, उसका चयन नहीं होगा। क्लियर है, बात समझ में आ गया? कह रहे हैं सर कर दो पढ़ी लिखी, ऐसा मत कर देना। चलो अब आ गया है इनपुट आउटपुट, ट्राई करें। आइए ये जरा गौर से देखिए सवाल में कि हो क्या रहा है। इनपुट आउटपुट देखिए, 49 pollen, 92 flower, 02 anther, 16 stamen, 60। अब क्या हो रहा है इसको समझने की कोशिश करते हैं। भाई पहले वाले में क्या हुआ कि 92 इन्होंने यहाँ पे लिखा पहले चरण में, एंथर इन्होंने यहाँ पे लिखा। फिर आप देख रहे हैं खतरनाक सवाल है, ध्यान से समझना। नंबर वहीं पड़ा रह गया, एक नया नंबर अंदर आया, लेकिन अक्षर अंदर आ गया है। एक तरफ अरेंजमेंट बाहर साइड है, एक तरफ अरेंजमेंट अंदर की ओर आ रहा है, समझ रहे हैं? 92 को रोके 60 अंदर ले आए हैं, वहां एंथर को अंदर घुसेड़े, फ्लावर बाहर डाले हैं, और इस तरीके से अल्फाबेट को अरेंज किया है A to Z, number arrange किया है बड़े से छोटे के क्रम में। बहुत ध्यान से करना इस सवाल को, नहीं गड़बड़ हो सकता है। गुड नाइट नहीं, ये कहां से आ गया, लोग कह रहे हैं गुड नाइट नहीं, ये सवाल करके जाओ भाई, इनपुट आउटपुट तो जरूर करके जाया करो। सवाल समझ में आ गया कि क्या अरेंजमेंट हो रहा है। अरेंजमेंट आपके एग्जाम में जो आएंगे वो यही आएंगे कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर अरेंज करो या फिर आप नंबर अरेंज करो। तो आप गौर से देखो 92 आपका बाहर ही बना हुआ है सब में, बाकी नंबर अंदर अरेंज हो गए, एंथर को ये अंदर लेते आ रहे हैं। तो आपका जो राइट साइड अरेंजमेंट है, जो आपका राइट साइड अरेंजमेंट होगा, सवाल बहुत छोटा सा है वैसे, जो आपका राइट साइड अरेंजमेंट है वो आपका अंदर की ओर अरेंज होगा, धीरे धीरे उसमें चीजें बाहर की ओर जाएंगी, वो अंदर की ओर खिसकता चला जाएगा, और जो आपका लेफ्ट साइड अरेंजमेंट है उसको आपको बाहर लिखना पड़ेगा। देखिए क्या पूछा गया है कि ये जो है 82 hearts, 54 flag, 32 rancid, 94 appeal, 18, इसको अरेंज करने के लिए कुल कितने चरणों की आवश्यकता होगी। आइए करते हैं, लिख लेते हैं 82, फिर H, फिर 54, फिर F, फिर 34, फिर R, फिर 94, फिर A और फिर 18। टेबल बना लेते हैं, छोटी सी टेबल बन जाएगी, काम चल जाएगा अपना, ठीक है। छोटी सी टेबल बन जाएगी, काम कर जाएंगे, क्योंकि अंदर अरेंजमेंट है तो जितने एलिमेंट आपको अरेंज करने पड़ेंगे उतने ही स्टेप लगेंगे इसमें, क्योंकि ये एक अंदर अरेंज होने लगा ना, अंदर अरेंज होने मतलब अंदर खिसकने लगा, वो चीजें बाहर अरेंज होने लगी। तो इसमें जितने, इसमें ऑटो अरेंज इस तरफ नहीं होगा, तो इसमें अगर इस तरफ ऑटो अरेंज नहीं हुआ तो जितने आपको एलिमेंट होंगे उतने ही लग जाएंगे। तो सबसे पहले अल्फाबेट इधर अरेंज करेंगे ए टू जेड। अल्फाबेट देख लो, सबसे छोटा कौन सा है, ए है, ए के बाद एफ है, छोटा सवाल है, ज्यादा बड़ा नहीं है। एफ के बाद एच है, फिर आर है। नंबर देख लो, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? सबसे बड़ा 94 है, 94 से छोटा 82 है, 82 से छोटा 54 है, 54 से छोटा 34 है। हमने को छोड़ दिया क्या? 1 2 3 4, चार ही है, 1 2 3 4 5, 5 ही है, ठीक है। 18। तो सबसे पहले किसको अरेंज करेंगे? 94 को। कहाँ अरेंज करेंगे? 94 को निकाल करके आप बाहर अरेंज करोगे। दिख रहा है ना आपको, दिखेगा, प्रॉपर दिख रहा होगा। 94 को अरेंज करके कट करेंगे, यहां पर करेंगे। जबकि ए कहाँ अरेंज करेंगे? ए वहीं बगले में लिख देंगे। कहाँ लिख देंगे? ये, बाकी इसके बाहर अरेंज होगा। तो ये हो गया पहला स्टेप। अब देखो 1 2 3 4, चार स्टेप तो आपको मिनिमम लगने हैं, ठीक है, पांचवा स्टेप लगेगा। तो 94 के बाद अब अरेंज करेंगे 82। 82 को कहाँ अरेंज करेंगे? देखो 82 ऑटोमेटिकली अरेंज है, तो 82 को यहाँ लिख लो, लेकिन इसको स्टेप मत काउंट करना। 82 को यहाँ करके लिख लो, लेकिन हाँ एफ उधर अरेंज करना पड़ेगा तो स्टेप लग जाएगा। तो इसे हम बोलेंगे दूसरे स्टेप पे ये काम हुआ। ये कौन सा स्टेप हो गया? दूसरा। कुछ तो अरेंज होगा ना, एफ तो अरेंज होगा ही ना होगा। 82 एफ के बाद 54 अरेंज करेंगे। ये मत सोचना कि ये सर 82 ऑटोमेटिकली अरेंज है तो दूसरा नंबर अरेंज है, नहीं, 82 ही अरेंज होगा पहले, फिर उधर एफ अरेंज होगा, दूसरा स्टेप। इसके बाद 54 अरेंज करना है तो 54 कट करके यहाँ पे लिखो, अंदर आ रहा है, और उधर क्या लेके जाना है? उधर आपको लेके जाना है एच, तो एच उधर चला जाएगा, एच को भी कट कर देना। अब 54 के बाद 34 देखो ऑटोमेटिकली अरेंज है, बट are arrange नहीं है, तो आर को कट करके आपको यहाँ पर लिखना ही पड़ेगा। और इधर ये 34 हो गया, तो ये आपके कितने स्टेप हो गए? 4। अब देख रहे हैं ऑटोमेटिकली 18 जो है वो ऑटोमेटिकली 34 के बाद आ ही जाएगा, आर है ना, 18 जो है ऑटोमेटिकली 34 के बाद आ ही जाएगा। तो हमें कितने स्टेप लग रहे हैं? 4 स्टेप लग रहे हैं इसको अरेंज करने में। कुल कितने स्टेप लगेंगे? 4। आ गया है समझ में? कोई परेशानी है? किसी को डाउट है इसमें तो बता दीजिए, ठीक है। अरे जाओ नहीं यार, अभी अभी मत जाओ, इसको तो कर लो कम से कम। इनपुट आउटपुट जिनको समझना है वो तो समझते जाओ, ठीक है। बी इज राइट क्लियर है। अगला करो, सेम चीज है उसी में करना है। आपको पता है कि तीसरे चरण में दाएं छोर से तीसरे पद के बाएं से चौथा पद कौन सा होगा? आइए देखते हैं। तीसरे चरण तक जाना है। टेबल हम लोग वहीं पर बना चुके थे, और आप चाहें तो वहीं पर किची पिची कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रहा हूं, मैं आपको फिर से बना दे रहा हूं टेबल, मेरे को टाइम नहीं लगेगा। आप ये देखो कि कितना टाइम लगता है, कुछ टाइम नहीं लगता, केवल नोट करना होता है सावधानी पूर्वक, बाकी है कुछ नहीं इसमें, बकवास सवाल होते हैं एकदम, आराम से आप कर सकते हो। 94 ए 81, सबसे छोटा नंबर ए है, ए से बड़ा एफ है, एफ से बड़ा एच है, एच के बड़ा आर है। हो गया। नंबर कौन सा है सबसे बड़ा? नंबर है आपका 94, 94 के बाद 82, 82 के बाद क्या था? 54, 54 के बाद 34, 34 के बाद 18। तीन स्टेप तक जाना है। पहले स्टेप में किसको अरेंज करेंगे? ये मैं बार बार इसलिए करता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। पहले स्टेप में 94 को अरेंज करेंगे, 94 यहां पर आएगा, और अल्फाबेट में ए को अरेंज करेंगे तो ए को कट करके आप यहाँ पे लिख लो, ये आपका पहला स्टेप हो गया। दूसरे स्टेप में 82 ऑटोमेटिकली अरेंज है तो 82 को यहाँ पे लिख लो, लेकिन एफ आपको अरेंज करना पड़ेगा तो दूसरा स्टेप लगेगा जरूर, तो दूसरा स्टेप हो गया। तीसरे स्टेप में 54 है, 54 ऑटो, 54 को आप यहाँ पे लिख लो, एच को आपको काट के यहाँ पे लिखना पड़ेगा तो ये ऑटोमेटिकली अरेंज हो गया, ठीक है। 54 के बाद 34 ऑटोमेटिकली अरेंज है, आर आपको अरेंज करना पड़ेगा इधर, तो ये आपका हो गया चौथा स्टेप। हमें चौथे स्टेप पे जाना ही नहीं था, हमें तीसरे स्टेप पे ही तक रहना था, तो, तो चौथा स्टेप नहीं करते हैं। तो यहीं पर आ गया तीन स्टेप। तीन स्टेप में आपको देखो बना क्या है, इन आउटपुट आपका क्या आ गया तीन स्टेप के बाद 94, 82, 54, 82 कटा हुआ है, फिर उसके बाद 34, 34 के बाद आर, आर के बाद 18, 18 के बाद ए, ए के बाद एफ, एफ के बाद एच। पूछा गया है इनपुट के तीसरे चरण में दाएँ छोर से तीसरा पद 1 2 3 के बाएँ 1 2 3 4, चौथा क्या हो गया 54। तो देन द राइट आंसर हमारा क्या होगा 54। कर लेंगे कल सुबह सीए आएगा ऐसे, ठीक है। यही सवाल एग्जाम से आउट करेंगे लोगों को। डायरेक्ट बता दीजिए सर, डायरेक्ट का कोई मतलब नहीं है भाई, डायरेक्ट नहीं करना पड़ेगा आपको, करना पड़ेगा इसको, ये आपको करना ही पड़ेगा। यही सवाल लोग करेंगे नहीं डर के मारे। अरे आप समझ लो कि 90% जनता इससे खाली हो जाएगी। तो सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक, क्लियर है। अब ये आखिरी सवाल आज का, देखो ये 23 24 25 नंबर पे था, लेकिन मैंने इसको बाद में लगाया। पूछा गया है इनपुट में तीसरे चरण में बाएँ से चौथा पद ज्ञात कीजिए। बाएँ से चौथा पद, देखो बाएँ से चौथा पद एक एक दो तीन चार, बाएँ से चौथा कौन सा हो जाएगा 34। एक बार आपने लिख लिया ना तो आपका पूरा काम बड़े आराम से हो जाएगा। 34, तो इसका भी सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। कर लोगे, सभी को समझ में आया, किसी को कोई परेशानी है? ठीक, तो डरना नहीं है इनपुट आउटपुट से, कतई नहीं डरो। इनपुट आउटपुट बड़े आराम से चीजें कर सकते हो, कोई ऐसे हवा नहीं होता है, बस आप थोड़ा सा ध्यान से करें इसे। ध्यान से करने का मतलब यह है कि थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें, एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे और मन नहीं करेगा, लेकिन फिर आपको अच्छा भी लगेगा, करने में मजा भी आएगा। इसमें क्या है, आंकड़ों को समेटना है, आंकड़ों को संभालना है। अब पता नहीं पुलिस में कौन से आंकड़े संभाले जाते हैं। चलो फिलहाल बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना। आप सभी अंत तक बने रहते हैं, मेरा बड़ा उत्साहवर्धन करते हैं, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार और, हाँ जी, सीरीज वाले क्वेश्चन लगते नहीं हैं, प्रतिष्ठा शर्मा कह रही हैं। देखो सीरीज वाले क्वेश्चन के लिए आप एक काम करो प्रतिष्ठा, अच्छा चलो मैं कल आप रीजनिंग बाय राहुल मिश्रा के नाम से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो, एक अभी है टेलीग्राम पे, उधर मैं आपको दो दिन के अंदर सीरीज की पीडीएफ देता हूँ। महाकाल को ऐड कर देना उसमें, आकाश है ना। Good night, good night, bye bye, take care. हाँ स्कोरिंग चैप्टर है ये। क्वेश्चन आठ रिपीट कर दें, ओके कुलदीप रुको एक सेकंड, क्वेश्चन आठ रिपीट करवा देते हैं। जिसको भी जो डाउट है वो क्वेश्चन पूछ लो अभी, कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो मैं बता दूं।
हाँ, इसमें क्या नहीं आ रहा कुलदीप? देखिए लिखा है कि कौन सबसे मोटा है ये पूछना है। लिखा है ए बी से मोटा है, अच्छी बात है, लेकिन सी से पतला है। सी से पतला है मतलब सी ज्यादा मोटा है, सी सबसे पतला नहीं है, तो ये हमें पता ही है भाई, सी से पतले ए है, बी है, सबसे पतला नहीं है, तो इससे हम नहीं निकाल पाएंगे कि सबसे मोटा कौन है, क्योंकि डी और ई के बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं है। यहां पे लिखा है ए केवल बी से मोटा है, यानी A is only fatter than B, बाकी सब उससे मोटे हैं। ए केवल बी से मोटा है, बाकी सब जो है वो ए से मोटे हैं, यानी वो और किसी से मोटा नहीं है। तो इसकी पोजीशन यहीं पर आएगी, ए केवल बी से मोटा होगा। सी जो है वो ई से मोटा है, ठीक है, मुझे पता है सी को ई के ऊपर रखना है, लेकिन अब मैं ये भी जानता हूं कि ए केवल बी से मोटा है, यानी कि बी सबसे पतला था, उससे मोटा ए था, सी और ई यहीं ऊपर कहीं आएंगे, लेकिन सी टॉप पर नहीं है। तो जब सी टॉप पर नहीं है और सी ई से मोटा है लेकिन सबसे मोटा नहीं है, तो सी टॉप पर नहीं आएगा, तो सी को यहीं भरना पड़ेगा, और उसको वो ई से मोटा है तो ई के लिए केवल एक ही जगह ही बच रही ई। अब अल्टीमेटली एक ही आदमी बच रहा है जो इससे मोटा हो सकता है, वो है डी, तो अकेले दो से उत्तर आ जाएगा। अभी क्लियर है? ठीक है, सोलह भी रिपीट कर दीजिए। अनुज आप ज्वाइन कर सकते हो, उसमें ऐसा कुछ है नहीं, आप ज्वाइन कर सकते हो, उसमें ऐसा कुछ है नहीं। ये क्लियर हो गया सभी को। क्वेश्चन नंबर कौन सा कह रहे हैं अभिषेक? सोलह भी रिपीट कर दें। अच्छा, ये क्लियर हो गया कुलदीप, उम्मीद करता हूं कि आपको आ गया होगा, नहीं आया होगा तो बताना, मैं दोबारा बता दूंगा। सोलह में क्या दिक्कत है? मोहन पूर्व की ओर पांच मीटर चला इन द ईस्ट डायरेक्शन, दाईं ओर मुड़ा चार मीटर चला, फिर दाईं ओर मुड़ा पांच मीटर चला, फिर वो बाईं ओर मुड़ता है बीस मीटर चला, फिर वो दाईं ओर मुड़ता है और बीस मीटर चला। तो आपको पूछा गया है कि प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है, तो प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में? साउथ वेस्ट ही तो है। आ गया है समझ में? आप मैथ स्टार्ट कर दीजिए, समझ में नहीं आता। <laughs> ठीक है, और कोई डाउट हो तो बताओ, और किसी को कोई डाउट हो, कोई परेशानी हो तो बताओ। सितंबर वाला जलजला हो गया है प्रतिष्ठा, आप देर से आए हो।
सर मिस हो गया। चलो फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. Anand Dwivedi आप लेट आए हो, हम यहाँ डाउट दूर कर रहे थे अभी बच्चों के। चलिए फिलहाल इजाज़त दीजिए, कल सुबह सीए आएगा और दोनों जो हैं वो current affairs में एक साथ मर्ज कर दूंगा, इंपॉर्टेंट न्यूज़ करा दूंगा आपको, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा वीडियो, आराम से करा देंगे, ठीक। नंबर दूसरा था, कोई नहीं, चलो bye bye, take care. Timing जो है डेली क्लास की, मैं आपको सारी टाइमिंग बता दे रहा हूँ। अच्छा बात है कि आपने टाइमिंग पूछ लिया चलते चलते। सुबह सात बजे current affairs धमाकेदार, शाम साढ़े छः बजे SSC GD की क्लास, रात नौ बजे आरआरबी एनटीपीसी, फिलहाल UPSI के नाम से चल रही है, लेकिन आप किसी भी वनडे एग्जाम के लिए यहाँ पर रीजनिंग कवर कर सकते हैं। शाम साढ़े छः बजे पच्चीस क्वेश्चन होते हैं रीजनिंग के, तो पच्चीस वाले फॉर्मेट में है, यहाँ पर आपके चालीस क्वेश्चन कराए जाते हैं, ठीक। चलो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना, हाँ। Thank you Akash.